आपका स्वागत है, मैं हूं आपका मेज़बान उमर मलिक। जैसे कि आज हमने devpora इलाके का दौरा किया जो तकरीबन shopian से आठ किलोमीटर दूरी पर वाक़ है। वहाँ पे हमने देखा कि लोग जो हैं पीने के पीने के पानी से महरूम हैं। जब हमने उनसे साथ बात की तो उन्होंने इस बात की ओर जोर दिया कि हमें बहुत बहुत अरसा हुआ कि हमें पानी फराहम नहीं किया जा रहा है। कभी जब पानी आता है तो फिर आ, पता नहीं कितने दिनों के बाद फिर आता है। तो आइए सुनते हैं उन्हीं की ज़बानी कि उन्होंने क्या बोला।
मौलाना साहब तम हट जाओ पीछे बच्चे मत जाओ।
दो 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 चार सारे आओ सारे आओ सारे आओ सारे।
ये देखो इसमें कुछ नहीं, छह महीने हो गए इसमें पानी नहीं है। ये फिर।
जी सर,
बताइए क्या क्या मसाइल है आपके पानी के मुतालिक?
पानी के मुतालिक सबसे बड़ा मसला तो ये है कि यहाँ devpora में पीने का पानी लोगों को नसीब ही नहीं है। और अगर कभी गलती से आ भी जाता है, मैं गलती से इसलिए कह रहा हूँ कि चूँकि यहाँ के जो लोग हैं, मुलाजिम हैं या जो महकमा PHE से डिपार्टमेंट से जुड़े हुए लोग हैं, वो बिल्कुल काम करके राज़ी नहीं है। तो अगर गलती से कभी पानी आ भी जाता तो एक आधी गागर भरते हैं लोग बेचारे, उसके बाद फिर जो है पानी ख़त्म। और ये हमारा यहाँ पे ये सामने आप देख सकते हैं, ये दारुल उलूम है, यहाँ पे बच्चे पढ़ते हैं। जनाब आला उस दिन जब पीने वाला पानी नहीं था तो टैंकर मैंने बाज़ार से मंगवाया पानी का, और उसमें भी पानी पूरा नहीं चढ़ सका, तो मजबूरन जो है जितना भी चढ़ सका एक दो टैंकियाँ भरी हैं। चलो हमारा तो फिर भी मामला ये था कि सड़क पे था, हमने टैंकर डलवा लिया, लेकिन जो लोग बेचारे दूर दराज बस्तियों में रहते हैं, जैसे जहाँ पे कोई गाड़ी भी नहीं जा सकती है और जो है पैदल चलना भी मुश्किल है, ऊपर गुरमर्ग है, इधर कालस महल्ला है, उधर और महल्ले आगे, तो पानी की बूंद तक भी बेचारों को नसीब नहीं है। बल्कि बाज़ मरतबा तो बाज़ इलाके तो ऐसे हैं जिनमें शायद दो दो महीने तीन तीन महीने से पानी बिल्कुल भी जो है बिल्कुल उनको नसीब ही नहीं हुआ। हाँ अलबत्ता कुछ जगह थोड़ा बहुत चलाया उन्होंने, लेकिन वो भी सिर्फ खाना पूरी है। तो सबसे बड़ा मसला यहाँ पानी का है, तो पीने वाला पानी नसीब ही नहीं है लोगों को। और बाकी जो यूज़ेबल पानी होता है, जैसे मान लीजिए कि बर्तन धोने के लिए पानी इस्तेमाल, या जो है नहाने के लिए, या जो है कपड़े धोने के लिए, वो तो बेचारे ये जो नालों में पानी जा रहा है, कस्सी वगैरह का गंदा शंदा पानी, यही लोग बेचारे जो है इस्तेमाल करते हैं। और बाज़ लोग तो यही गंदा पानी पीते भी हैं। आप जब देखेंगे वहाँ पे कि कितना गंदा पानी है, आप भी देख के हैरान परेशान हो जाएंगे। तो यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ हमारे एक चचेरे भाई डीडीसी साहब हैं, माशाल्लाह नए बने हैं। अभी उनको अगरचे सही पोस्ट नहीं मिल पाई है, शायद उनका उनको हक नहीं मिल पाया, इस वजह से काम नहीं हो पा रहे हैं, या शायद कोई और वजह रही होगी, लेकिन कुल मिला के ये कि ये इलाका पहले ही पसमानदा है और पिछड़ा हुआ इलाका है, कंडी एरिया है, लेकिन इसको जानबूझ के नज़रअंदाज किया जाता है और इस पर कोई तवज्जो नहीं दी जाती है।
चलो शुक्रिया, थैंक यू.
गवर्नमेंट मेहरबानी करके इस पर ख़ास तवज्जो दे। बाज़ जगह पानी की जो पाइप लाइनें हैं वो बिल्कुल फटी हुई हैं और बाज़ जगह से खुली हुई हैं, बाज़ जगह लोग उसमें थूक डाल देते हैं बार बार। तो हमारा मुतालबा ये है कि कम से कम जो बड़ी छः इंची पाइप होती है वो डाली जाए, ताकि हर हर महल्ले में और हर हर गली में और हर हर घर तक बासानी पानी दस्तियाब हो।